हेलो स्टूडेंट, मुख्य परीक्षा संग्राम सीरीज के तहत आज हम चर्चा करने वाले हैं दर्शन शास्त्र के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न पर, और ऐसे प्रश्न जो लगातार पांच वर्षों में पूछे जा रहे हैं। अगर आप ध्यान दें, अनसॉल्व देखें तो एक प्रश्न हर साल आ रहा है, वो है आपका शंकर का वेदांत दर्शन। इससे तो अब तक जो प्रश्न पूछे गए हैं उसमें शंकर का ब्रह्म विचार पूछा गया है, शंकराचार्य के अनुसार माया पूछी गई है, और एक क्वेश्चन आया है शंकराचार्य या शंकर के अनुसार मोक्ष की अवधारणा। और एक बार आया था कि शंकराचार्य या शंकर के दर्शन को अद्वैत क्यों कहते हैं। तो आज हम अपने इस वीडियो में और आगामी वीडियो में भी इसी विषय पर चर्चा करेंगे कि शंकर यानी जो वेदांत दर्शन है ये क्या होता है, किस प्रकार इसे लिखा जाएगा, और हमारे जो लिखने का फ्रेम होगा वो 8 और आपका 15 होगा। देखिए पीएससी में जो प्रश्न आपने 8 नंबर के लिए तैयार किए हैं वो आसानी से 15 नंबर पे भी बनाए जा सकते हैं। दोनों की जो कंटेंट होते हैं बस वो सेम होते हैं। बस 15 नंबर का जो प्रश्न होता है उसमें हम स्पेशल एक इंट्रो मारते हैं। तो अगर आप इंट्रो के साथ जाएंगे तो वही प्रश्न आपके 15 नंबर के उत्तर देता है। अगर आप इंट्रो को स्किप कर जाते हैं, कंक्लूजन नहीं लिखते हैं, तो वो आराम से 8 नंबर पे बन जाता है। और यही हम सीखेंगे कि 8 और 15 का फ्रेम कैसे होता है। और हमारा आज का प्रश्न जो होगा वो होगा शंकर अर्थात वेदांत दर्शन। प्रश्न आपके पास यहाँ पर 3 प्रश्न होंगे। आ, शंकर के अनुसार ब्रह्म की अवधारणा एवं इनकी प्रमुख विशेषताएं। तो प्रश्न बिल्कुल सिंपल होंगे। इसी प्रकार शंकर के अनुसार माया के कार्य बताएं और माया की प्रमुख विशेषताओं पर चर्चा करें। इसी प्रकार मोक्ष की अवधारणा, द कॉन्सेप्ट ऑफ मोक्ष स्पष्ट करें। और इन सबको अगर मिला दिया जाए तो एक क्वेश्चन आता है कि शंकर का अद्वैत दर्शन को समझाएं या शंकराचार्य या शंकर के अनुसार जगत विचार को एक्सप्लेन करें। तो आज हम इस वीडियो में शंकराचार्य के जगत विचार पे चर्चा करेंगे, जिसके माध्यम से मैं आपको ब्रह्म और माया के बारे में भी बताऊंगा, और अगले वीडियो में हम फिर शंकराचार्य के मोक्ष की अवधारणा को स्पष्ट करेंगे। बहुत बड़ा चैप्टर है ये। तो ये आते हैं शंकराचार्य अर्थात आदि शंकर के वेदांत दर्शन के अंतर्गत उनका जगत विचार पर। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि जो वेदांत दर्शन है ये है क्या।
तो आपको आंसर लिखने में दिक्कत नहीं होगी। वेदांत दर्शन, तो देखिए इसको स्पष्ट करने के लिए जानिए कि जो आस्तिक दर्शन है उनमें जो सबसे बड़ा आधार रहा है वो रहा है वेदों को लेकर। वेद के आपके दो पक्ष होते हैं, समझिएगा बात को। एक वेद का बाह्य पक्ष होता है और एक वेद का आंतरिक पक्ष होता है। दो पक्ष होते हैं आपके वेदों के। बाह्य पक्ष का अभिप्राय है वेदों में निहित कर्मकांड, और आंतरिक पक्ष है वेदों में निहित आपका ज्ञान। ये इसलिए आवश्यक है कि ताकि जब आप शंकर को लिखें तो आप ये जानें कि उनका फोकस किस पर है। तो वेद के दो पक्ष हैं, बाह्य पक्ष और आंतरिक पक्ष। जो बाह्य पक्ष है वो कर्म कांड पर आधारित है। वेद मतलब पूजा पाठ की पद्धति है, धार्मिक क्रिया पद्धति, इसके बारे में बताया गया है। तो वहीं वेद का जो आंतरिक पक्ष, जो सबसे सबल पक्ष है, वो है वेदों में निहित ज्ञान, सुप्रीम नॉलेज। अब प्रश्न ये उठता है कि किसका नॉलेज वेदों में निहित है? तो मैं यहां स्पष्ट करना चाहूंगा कि वेदों में जो ज्ञान निहित है वो है ज्ञान ब्रह्म का ज्ञान। और ये इसलिए जानना आवश्यक है क्योंकि अगर आप वेदांत दर्शन पढ़ रहे हैं, आप शंकर की अवधारणा को लिख रहे हैं, तो आप ये स्पष्ट जान लें कि जो आदि शंकर है उनका जो केंद्र बिंदु होगा वो होगा ब्रह्म की अवधारणा। यानी आपके समक्ष शंकर प्रस्तुत करेंगे the concept of Brahma which are supreme and ultimate reality. तो जो इस संसार का परम सत्य है उसे नाम दिया गया है ब्रह्म, और ब्रह्म की जो अवधारणा है वो निहित है कहाँ? आपकी वेदों में। इसी वेद के आंतरिक पक्ष के बारे में ही डिस्कस किया है शंकर ने। क्योंकि ये आचार्य हैं, टीचर हैं, इसलिए इनको हम शंकराचार्य भी कहते हैं। तो यहीं पर आप पढ़ेंगे कि शंकर के अनुसार ब्रह्म की अवधारणा। अब ये आया कहां से, तो इसकी फ्रेमिंग सीखिएगा आप कि कहां से आपको आंसर लिखना शुरू करना है। तो ये आपकी जानकारी के लिए था कि शंकर का जो केंद्र बिंदु है वो रहेगा ब्रह्म, और शंकराचार्य ने दो बिंदुओं पर ध्यान दिया है। एक जगत विचार, आ, पूरे फिलॉसफी में जो आपका मेटाफिजिक्स है, तत्व मीमांसा बोलते हैं इसको हिंदी में, तो हम डिस्कस कर रहे हैं शंकराचार्य अर्थात आदि शंकर के तत्व मीमांसा अर्थात मेटाफिजिक्स पे।
तो तत्व मीमांसा, और यहीं पर आप अध्ययन करेंगे the concept of Brahma, the function of Maya. तो ये दोनों प्रश्न आपके इस बड़े टॉपिक के अंतर्गत आएंगे। तो आपसे परीक्षा में ब्रह्म पूछे चाहे माया पूछे, आपको स्टार्ट कहां से करना ये सीखिए। अब देखिए, अब यहां पर दो कॉन्सेप्ट है। मेटाफिजिक्स में पढ़ते क्या है, जगत। दो प्रकार के तत्वों को माना गया है, एक आत्मा का जगत और एक जगत, ठीक है, सेल्फ कहते हैं, राइट। अब शंकराचार्य ने क्या किया है, और इसी परम आत्म को उन्होंने नाम दिया है क्या, ब्रह्म। तो दो प्रकार के एलिमेंट देख रहे हैं हम, एक है आपका सेल्फ एलिमेंट, आत्मा या आत्मा, और एक है आपका जगत जो हमें दिखाई देता है। अब शंकर के अनुसार ध्यान देंगे आप, तो शंकर का जो सबसे इंपॉर्टेंट कोटेशन है वो है कि ब्रह्म एकमात्र सत्य है और ये जो जगत है वो मिथ्या है। मिथ्या मतलब फॉल्स है। संस्कृत में ये एक श्लोक होता है कि ब्रह्म एको सत्य जगत मिथ्या, अर्थात ब्रह्म एकमात्र सत्य है जबकि ये जगत आपका मिथ्या है। बस यहीं से आप ब्रह्म और माया दोनों की अवधारणाओं को प्रस्तुत करेंगे। इसका मतलब यह है कि शंकर के दर्शन के अनुसार एकमात्र सत्य या रियलिटी केवल ब्रह्म की है और उन्होंने जगत को सत्य नहीं अपितु क्या माना है, मिथ्या। इसलिए शंकराचार्य केवल ब्रह्म को ही सत्य मानते हैं, उसी की सत्ता को स्वीकार करते हैं। इसलिए यह दर्शन अद्वैत कहलाता है। अद्वैत का मतलब होता है नॉन ड्यूअलिज्म, अर्थात दो नहीं बल्कि एक।
जैसे आप सांख्य दर्शन पढ़ेंगे तो सांख्य दर्शन में आपका प्रकृति और पुरुष दो तत्वों की बात हुई है, इसलिए सांख्य दर्शन द्वैतवादी कहलाता है। पर चूंकि शंकर ने जगत को मिथ्या माना है और ब्रह्म को ही सत्य माना है, एक ही प्रकार के तत्व को माना है, इसलिए यह दर्शन कहलाता है अद्वैत दर्शन, नॉन ड्यूअलिज्म। अर्थात दो नहीं केवल एक ही तत्व है और वही परम सत्य है, और वो परम सत्य कौन है? आपका ब्रह्म। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि ब्रह्म की विशेषता बताएं तो कम से कम आप प्रारंभ करें यहां से कि शंकर के अनुसार एकमात्र सत्य, सुप्रीम रियलिटी, अल्टीमेट रियलिटी, वो कौन है? आपका ब्रह्म। और ब्रह्म की तुलना में शंकर ने जगत को क्या माना है? आपका मिथ्या माना है। इसलिए शंकराचार्य का यह दर्शन अद्वैत दर्शन कहलाता है, नॉन ड्यूअलिज्म कहलाता है। और शंकर ने यह भी स्पष्ट कहा है कि जो जगत है वो ब्रह्म से भिन्न नहीं है। इसका मतलब जो भी जगत है जिस भी रूप में है वो ब्रह्म के ही रूप में ही है, ऐसा उनका कहना है। यानी जगत यानी ब्रह्म और जगत एक दूसरे से भिन्न नहीं है। इस बात को ध्यान रखना है आपको। अगर आप भिन्न कर देंगे तो फिर ये बन जाएगा द्वैतवाद कि दो तत्व हैं। नहीं, उन्होंने कहा तत्व तो सिर्फ एक ही है, सत्य केवल एक है ब्रह्म। और जो जगत जिस रूप में भी है, अभी वो एक्सप्लेन करेंगे कि जगत किस आधार पर शंकर ने उसे मिथ्या माना है। अब हम उस पर आते हैं, यानी हम यहां पर बना रहे हैं अपना प्रश्न शंकराचार्य के मेटाफिजिक्स जगत विचार पर, और किस आधार पर अगर आपसे पूछा जाए परीक्षा में कि शंकर के अनुसार जगत मिथ्या है, इसके क्या आर्गुमेंट्स होंगे, किस आधार पर, किस तर्क के द्वारा शंकर ने यह सिद्ध किया है कि ब्रह्म की तुलना में जगत मिथ्या है, इसको समझिएगा। तो आपके आंसर का जो इंट्रोडक्शन होगा वो यही पॉइंट्स होंगे। प्रश्न चाहे माया के हो, प्रश्न चाहे ब्रह्म के हो, अद्वैतवाद हो, जगत विचार हो, you will start from the quotation of Shankara कि ब्रह्म एकमात्र सत्य है, जगत क्या है? मिथ्या, यानी सुप्रीम रियलिटी इज ब्रह्म। और फिर वहां से आप अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अपने आंसर पे आएंगे। यानी इंट्रोडक्शन इंपॉर्टेंट है, चाहे ब्रह्म हो चाहे माया हो, इवन चाहे मोक्ष का प्रश्न क्यों ना हो, आप अपने आंसर की शुरुआत यहां से करेंगे। अब इसके बाद जो प्रश्न की डिमांड होगी हम उसे लिखेंगे। फिलहाल हम चर्चा कर रहे हैं ब्रह्म का। सबसे इंपॉर्टेंट है कि किस आधार पर जगत मिथ्या है। मिथ्या अब किस आधार पर, इसको समझिएगा। और इसको समझने के लिए आप सांख्य दर्शन के परिवर्तन पे आइए। तो सांख्य दर्शन में जो परिवर्तन है वो दो प्रकार से बताए गए हैं। एक है वास्तविक परिवर्तन और एक विवर्त। वास्तविक परिवर्तन को फिलॉसफी में परिणाम कहा गया है और एक परिवर्तन है जिसको हम कहते हैं विवर्त। इस शब्द को बिल्कुल जान लीजिएगा, आप अपने आंसर यूज करें। विवर्त, विवर्त मतलब होता है अपीयरेंस यानी आभास, और वास्तविक यानी आपका रियल ट्रांसफॉर्मेशन। दो प्रकार के परिवर्तन होते हैं। अब ये क्या है कि इसको जानना इसलिए आवश्यक क्योंकि जगत मिथ्या है, इसको शंकर ने इसी के माध्यम से समझाया है। तो वास्तविक परिवर्तन उस परिवर्तन को कहते हैं जो वास्तविक होता है। फॉर एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको वास्तविक का, जैसे दूध से दही बना, तो दूध बदल गया किसमें, दही। तो milk to curd, that's a real transformation, वास्तविक परिवर्तन है ये। और एक होता है विवर्त या अपीयरेंस जो वास्तविक नहीं होता। इसको समझिए इस आधार पर, जैसे कि आप बात कर रहे हैं रस्सी की, और अचानक इसको आप अंधेरे कमरे में देखते हैं, किसी कमरे में रस्सी रखा है, अचानक आप देखते हैं तो आपको यह भ्रम हो जाता है कि वहां पर रस्सी नहीं बल्कि वहां पर सर्प है, स्नेक है, सांप है। तो रस्सी की जगह पर आपको दिखाई देता है सर्प। तो एक्चुअल में ये आपकी कल्पना नहीं है, वहां पर रस्सी है इसलिए वहां पर आपको सर्प दिखाई दिया। तो यह भी एक प्रकार का परिवर्तन है और ऐसे परिवर्तन को फिलॉसफी में विवर्त कहते हैं। और शंकराचार्य इसी प्रकार के परिवर्तन को लेके आएंगे। वो कहेंगे कि जगत मिथ्या है क्योंकि ब्रह्म एकमात्र सत्य है और ब्रह्म का ही यह जगत जहां हम और आप रहते हैं। ध्यान दीजिएगा, ये आंसर क्या आ रहा है, देखिए, ये देखिए मैंने क्या लिखा कि ब्रह्म का ही ये जगत विवर्त रूप है। विवर्त रूप है, इसका मतलब समझ गए कि it's an appearance of truth, यानी जो सत्य है उसका विवर्त है, उसका ये आभास है, यानी ये सत्य नहीं है ऊपर उस सत्य का आभास है, विवर्त है। तो शंकराचार्य ने ये नहीं कहा कि जगत है ही नहीं, उन्होंने जगत के एग्जिस्टेंस को, उसकी सत्ता को स्वीकार किया, पर सत्ता को वो रियल नहीं मानते, वास्तविक नहीं मानते। वो ये मानते कि ब्रह्म का ही विवर्त रूप है कौन, जगत।
इसलिए उन्होंने इसलिए उन्होंने जगत और ब्रह्म को एक दूसरे से लिंक किया है। ये स्पष्ट कर लें कि शंकराचार्य के अनुसार ब्रह्म और जगत अलग-अलग नहीं है। दूसरा पॉइंट, जगत ब्रह्म की तुलना में पूर्ण सत्य नहीं है, वो उसी ब्रह्म का विवर्त रूप है, अपीयरेंस है, जो हमें इस संसार में दिखाई देता है। तो आपके आंसर का सेकंड पॉइंट होगा कि जगत मिथ्या का अभिप्राय यह नहीं है कि जगत है ही नहीं। प्रैक्टिकली ये पॉसिबल भी नहीं है। हम और आप जहां कहीं पर भी हैं, हम चीजों को ऑब्जर्व कर रहे हैं, हम देख रहे हैं, तो हम ये कैसे कह दें कि जो हम देख रहे हैं वो है ही नहीं? वो है, हम बिल्कुल वैसे ही देख रहे हैं जैसे रस्सी को देखकर हम क्या समझ बैठते हैं, सर्प। वैसे ही इस ब्रह्म का विवर्त रूप है कौन? जगत। तो यहाँ पे स्पष्ट कर दें कि जगत मिथ्या का मतलब, फॉल्स का मतलब ये नहीं कि जगत है ही नहीं। यहाँ पर इसका मीनिंग ये है कि जगत है, वो ब्रह्म का ही कौन सा रूप है आपका, विवर्त रूप है, अपीयरेंस फॉर्म है। इंग्लिश मीडियम में भी आप विवर्त ट्रांसफॉर्मेशन लिखेंगे, ट्रांसलेट नहीं करेंगे। तो ये आप ये समझाने के लिए था। आप अपने उत्तर में लिखेंगे कि जगत मिथ्या का मीनिंग ये नहीं कि जगत है ही नहीं, व्यवहारिक दृष्टिकोण से जगत है, राइट, पर ब्रह्म से अगर आप कंपेयर करें तो वो नहीं है। क्या नहीं है? सत्य नहीं है। तो इसलिए सत्य की जगह पर हम क्या यूज करते हैं? मिथ्या। पर जगत है, व्यवहारिक दृष्टिकोण से दिखाई देता है। तो क्यों दिखाई देता है? क्योंकि इसी ब्रह्म का वो कौन सा रूप है? विवर्त रूप है, वास्तविक रूप नहीं है। अब प्रश्न ये उठता है कि फिर जगत हमें दिखाई देता है, क्यों दिखाई देता है, क्यों ये विवर्त हो रहा है? तो यहीं पर इसी संदर्भ में आपके आंसर का तीसरा पॉइंट निकल के आएगा कि ब्रह्म का ही विवर्त रूप है कौन? जगत। बिल्कुल किसकी भांति? आप बकायदा एग्जाम्पल दीजिए एग्जाम्पल में, रस्सी और क्या सर्प। ये एग्जाम्पल आप दे रहे हैं विवर्त को समझाने के लिए। जहां तक बात ब्रह्म और जगत की है तो इसे शंकराचार्य ने एक अपने उदाहरण द्वारा समझाने का प्रयास किया है। ये सेकंड पॉइंट हो गया। अब देखिए तीसरा पॉइंट। अब ब्रह्म का इस जगत रूप में आना ये संभव कैसे हुआ? तो यहां पर शंकर इसको समझाने के लिए एक एग्जाम्पल देते हैं कि जिस प्रकार एक जादूगर होता है, मैजिशियन, वह अपने जादू से हमें अलग-अलग खेल दिखाता है, पर इस जादू के खेल को हम सत्य नहीं मानते, हमें पता है कि वो मिथ्या है। यानी दिखाई देने के बाद भी दिखाई देने के बाद भी हम ये स्पष्ट कहते हैं कि वो जादूगर की जादू की प्रवीणता है, उसका स्किल है, मैजिक है, इसलिए हमें वो खेल दिखाई दे रहा है। और आप स्पष्ट कहते हो कि जादूगर का वह खेल पूर्णता क्या है, मिथ्या है, वो रियल नहीं है, पर दिखाई तो देता है। सेम उसी प्रकार ये जो ब्रह्म है उसी का ये खेल है, ये प्रपंच है, ये जगत जो वास्तविक ना होकर जादूगर के खेल की भांति पूर्ण रूप से एक मिथ्या है, पर दिखाई देता है। अब प्रश्न ये कि ब्रह्म ये प्रपंच रचता किसके माध्यम से है, तो इसका उत्तर यहां पर शंकर देंगे माया के रूप में। लीजिए आपका दूसरा प्रश्न भी इंट्रोड्यूस हो गया। देखिए फॉर्मेट ऐसा तैयार रखें कि प्रश्न कुछ भी आए लिखना मेरे को उसी के अंतर्गत है। तो यहां पर शंकर कहते हैं कि ब्रह्म माया के रूप में फिर इस जगत में विभिन्न प्रकार के प्रपंच की रचना करता है। माया क्या है? तो यहां पर शंकर कहते हैं माया ब्रह्म की शक्ति है। अर्थात जिस प्रकार जादूगर का जादू है जिसके माध्यम से वो खेल रचता है, उसी प्रकार ब्रह्म की वो शक्ति है आपकी माया, जिसके माध्यम से इस जगत के विभिन्न खेल या प्रपंच को रचा जाता है। पर ये प्रपंच, ये जगत रियल नहीं है, वो पूर्णतः विवर्त है, वह पूर्णतः विवर्त है। और यहां पर आप उदाहरण देंगे लिखते समय, जिस प्रकार जादूगर अपने जादू की प्रवीणता से विभिन्न प्रकार के खेल दिखाई देता है जो सत्य नहीं अपितु मिथ्या होते हैं, उसी प्रकार ब्रह्म माया की शक्ति के माध्यम से जगत रूपी ये प्रपंच रचता है जो पूर्णतः विवर्त है, मिथ्या है। तो ये आपका आंसर कंप्लीट हो रहा है। तो यहां पर दो शब्द आए, हमने ब्रह्म से प्रारंभ किया था और ब्रह्म के साथ हमने इंट्रोड्यूस किया है किसको, माया को। तो दो अलग अलग प्रश्न यहां पर बनाए जाते हैं कि ब्रह्म की विशेषता बताइए, माया के कार्य और क्या बताइए, विशेषता बताइए, या फिर शंकराचार्य के जगत विचार को बताएं, या ये बताएं कि किस प्रकार शंकर ने जगत को मिथ्या कहा है। तो आप यहां पर लिखेंगे कि जगत के मिथ्या का मतलब ये नहीं कि जगत है नहीं, जगत है, व्यवहारिक दृष्टिकोण से जगत हमें दिखाई देता है। वो दिखाई इसलिए देता है क्योंकि ब्रह्म हमें ऐसा दिखाता है। किसके माध्यम से दिखाता है? माया के माध्यम से। और यहां पर शंकर उदाहरण देते हैं, जिस प्रकार जादूगर अपनी जादू की प्रवीणता से क्या दिखाता है, खेल, उसी प्रकार मा-, ब्रह्म माया के माध्यम से ये जगत को रचता है, जो सत्य ना होकर एक विवर्त है, मिथ्या है। तो ये आपका आंसर कंप्लीट हो जाता है। तो इस प्रकार से आप यहां पर एग्जाम्पल दे सकते हैं। आप विवर्त को समझाएं, एग्जाम्पल दीजिए रोप और स्नेक का, फिर आप आइए ब्रह्म और जगत, और फिर बीच में आप इंट्रोड्यूस करिए किसको, माया। तो एकदम कॉमन आंसर है।
अब यहां पर हम बात करें कि ब्रह्म रचता है इस जगत को, पर जगत सत्य नहीं है, जगत मिथ्या है, अपीयरेंस है, विवर्त है। और ये सब कुछ होता है ब्रह्म की शक्ति किसके माध्यम से? माया के माध्यम से। और जब ब्रह्म माया के माध्यम से इस जगत रूपी प्रपंच को रचता है तो यही ब्रह्म शंकर के दर्शन में कहलाता है क्या? ईश्वर। यहां पर स्पष्ट जान लें कि शंकर के अनुसार ब्रह्म और ईश्वर एक नहीं है, अलग अलग दो रूप है। जब ब्रह्म निष्क्रिय होता है तो वो ब्रह्म है, पर जब ब्रह्म माया के माध्यम से इस जगत रूपी खेल को रचता है तो यही ब्रह्म ईश्वर के रूप में कहलाता है। ये शंकर का अपना दर्शन है। शंकर ने ब्रह्म और ईश्वर को अलग अलग माना है। तो ईश्वर ब्रह्म का ही सक्रिय रूप है। पर ये कब होगा? जब ब्रह्म जुड़ेगा किसके साथ? माया के साथ। माया क्या है? पावर है, शक्ति है। अब प्रश्न ये है कि हमें ये जगत दिखाई देता है, वो इसलिए दिखाई देता है क्योंकि हमारे अंदर अज्ञानता है। तो माया का प्रभाव है इसलिए हमें दिखाई दे रहा है क्या? जगत। और माया का प्रभाव इसलिए है क्योंकि हमारे और आपके जीवन में अज्ञानता है, और अज्ञानता है इसलिए हम माया के प्रभाव में आते हैं, और जो जगत मिथ्या है उससे ही हम मान लेते हैं क्या? सत्य। तो हम और आप इस जगत को सत्य मानते हैं क्योंकि हम प्रभावित होते हैं किससे? आ, माया से, और उसका कारण है हमारे जीवन में अज्ञानता। तो अगर आप प्रश्न पूछा जाए कि किस प्रकार फिर हम माया से आप प्रभावित रह सकते हैं, तो अज्ञानता का विलोम होता है क्या? ज्ञान। यानी शंकर के अनुसार यदि हम ज्ञान प्राप्त कर लें, अब कैसा ज्ञान होगा ये इनका अलग कॉन्सेप्ट है, तो फिर हम माया से प्रभावित नहीं होंगे और फिर हमें ये जगत दिखाई नहीं देगा, बल्कि हमें सिर्फ और सिर्फ दिखाई देगा वह परम सत्य जिसको शंकर ने क्या कहा है? ब्रह्म। शंकर के अनुसार ब्रह्म ही इस परम सत्य है, अल्टीमेट एंड सुप्रीम रियलिटी है।
तो परम सत्य को ना देखते हुए हम जगत को देख रहे हैं, उसके पीछे भाग रहे हैं, क्योंकि ऐसा ब्रह्म हमें माया के माध्यम से दिखा रहा है। और ऐसा हम इसलिए देख पा रहे हैं क्योंकि हम माया की शक्ति से प्रभावित हो रहे हैं, और प्रभावित इसलिए हो रहे हैं क्योंकि हमारे जीवन में पूर्णता क्या है? अज्ञानता। इस अज्ञानता को हम दूर कर लें, ज्ञान प्राप्त कर लें, तो हम माया से प्रभावित नहीं होंगे। फिर हमें दर्शन होंगे किसके? ब्रह्म के। और यही अवस्था आपके जीवन में मोक्ष की अवस्था कहलाती है। ये कुछ इस प्रकार से आपकी अवधारणा है शंकराचार्य की, जिसको आप भी भली भांति समझ पा रहे हैं। तो अब यहां पर आता है ब्रह्म विचार और माया विचार, दो अलग अलग प्रश्न। तो हमने इंट्रोड्यूस कर लिया, अब प्रश्न के अनुसार हम उत्तर लिखेंगे। अब पीएससी पूछ रहा है ब्रह्म विचार, तो आप यहां पर इंट्रोड्यूस करिए। वैसे पीएससी में आया था प्रमुख विशेषता बताइए। अब देखिए मैं लिख रहा हूं और आप इन चीजों को समझेंगे। बिल्कुल सामान्य शब्द हैं ये। अगर आप धर्म को जानते होंगे तो ये बहुत ही साधारण शब्द है, परम सत्य है, जैसा कि शंकर ने इंट्रोड्यूस ही किया है ब्रह्म के इस रूप में। ब्रह्म पूर्ण है अपने आप में, निरपेक्ष है, और एक बिंदु और है, ब्रह्म स्वयं भू है, स्वयं सिद्ध है। तात्पर्य ये होता है कि ब्रह्म स्वयं प्रकाशमान है, उसे किसी और के प्रकाश की जरूरत नहीं है। स्वयं सिद्ध है, ब्रह्म को सिद्ध करने की आवश्यकता नहीं। ये सब लिखना है आपको, ये सब बढ़िया बढ़िया वर्ड्स होते हैं। इसी प्रकार कुछ और डिफरेंट वर्ड्स यूज होते हैं। इन सब शब्दों का प्रयोग करना है आप।
अनिर्वचनीय, इसका मतलब ये होता है कि ब्रह्म का कोई निश्चित स्थान नहीं है, अर्थात उसका निर्वचन नहीं किया जा सकता। जैसे पूछा जाए कि ब्रह्म कहाँ है, तो अब यहां पर हम प्रश्न कैसे दें कि ब्रह्म का कोई स्थान है ही नहीं, तो संपूर्ण जगत का आधार है। तो वहां पर हम उत्तर देते हैं नेति नेति, अर्थात ब्रह्म यहां नहीं है, ब्रह्म वहां नहीं है, पर हम ये नहीं बताएंगे कि ब्रह्म कहाँ है। तो वेदों में इसका उत्तर दिया गया नेति नेति के रूप में, नॉट दिस नॉट दिस. मतलब इससे पूछा जाए कि ब्रह्म कहाँ है, तो मैं उत्तर दूंगा कि ब्रह्म यहां नहीं है, ब्रह्म क्लास में नहीं है, ब्रह्म इस बोर्ड में नहीं है। जब हम किसी को निर्वाचन न कर पाए, सेलेक्ट न कर पाए, यानी हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, तो जब ऑप्शन ही नहीं होगा तो हम सेलेक्ट कहां से करेंगे। तो जो ऑप्शन ना हो, इसके कोई उपलब्ध ना हो विकल्प, उसे हम कहते हैं क्या, अनिर्वचनीय। और इसे वेदों में इसकी जगह पे एक वर्ड यूज किया गया है, नेति नेति, नॉट दिस नॉट दिस. इसी प्रकार निर्गुण और निराकार। निराकार तो आप समझ रहे हैं क्योंकि आत्म रूप में है, ये जड़ नहीं है ब्रह्म, ब्रह्म चेतन है। तो जो चेतन है आत्म रूप में है, तो वो आपको दिखाई नहीं देगा, निराकार हो गया। निर्गुण का अभिप्राय ये है, मीनिंग ये होता है कि इसमें असंख्य गुण हैं, इतने गुण हैं कि जिसको आप गिन नहीं सकते, इस आधार पर निर्गुण है। और दूसरा इसका मीनिंग होता है कि जो दुर्गुण है वो नहीं है। तो यहां पर निर्गुण के दो एस्पेक्ट्स हैं, इतने गुण हैं, अनगिनत हैं, अनंत गुण हैं, इसलिए वो निर्गुण है, हम गिना नहीं सकते। दूसरा, जो गलत प्रकार के गुण होते हैं वो ब्रह्म में विद्यमान नहीं है, इस आधार पर निर्गुण को शंकर ने परिभाषित किया है। अब अगर वो निराकार है, वो ब्रह्म के रूप में है, इसका मतलब ये है कि जो ब्रह्म है उसका कोई व्यक्तित्व नहीं है। देखिए, जो ईश्वर होता है ना, उसको व्यक्तित्व के रूप में आप ढाल पाते हैं, पर जो ब्रह्म है, जो सुप्रीम है, उसका कोई व्यक्तित्व अर्थात कोई पर्सनैलिटी नहीं है। किसी व्यक्तित्व में आप उसे ढाल नहीं सकते। जो अनंत हो, असीम हो, उसे किसी एक जगह पर, किसी एक व्यक्तित्व में सीमित नहीं किया जा सकता है। इसलिए इस आधार पर तो अब देखिए यहां पर हमने सात आठ पॉइंट बना लिए। अब अगर पीएससी पूछ रहा है कि शंकर के ब्रह्म विचार को बताएं, तो अब आप कैपेबल हैं, अब आप लिख सकते हैं। अब ये हो गई उसके प्रमुख क्या विशेषताएं। अगर आप दो दो लाइन में भी डील करेंगे तो सोलह लाइन हो गए। और जब भी ब्रह्म विचार वो आपसे पूछे तो आप थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करिए।
जो मैंने आपको पहले सिखाया था कि ब्रह्म विचार बोल रहा है तो आप आइए कि शंकर इसको लेके आते कैसे। तो ब्रह्म एक सत्य, ब्रह्म सत्य, जगत मिथ्या, इस लाइन को यूज करिए और इस लाइन में आप बताएं कि शंकरा, शंकर ने अपने तत्व मीमांसा में, मेटाफिजिक्स में क्लियर कहा है कि जो सुप्रीम और अल्टीमेट रियलिटी है वो ब्रह्म है, और इस आधार पर उन्होंने जगत को मिथ्या माना है। और प्रश्न आपका, और हाँ फिर आ जाएंगे शंकर के अनुसार ब्रह्म की निम्नलिखित विशेषताएं हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, और क्या है, तो आप शब्दों का जाल फेंक दीजिए। आठ आपने लिख दिया, सात लिख दिया, आपके पूरे नंबर आपके पास है। ये होता है तरीका हाउ टू फ्रेम। एक बार याद कर लें एक फ्रेम से, बस कितने नंबर पे आएगा उसको ऑन द स्पॉट हम एग्जाम में लिख लेते हैं। अनिर्वचनीय मतलब नॉट सेलेक्टेड, अर्थात किसी एक जगह पर आप उनको निश्चित नहीं कर सकते, उनका कोई ऑप्शन नहीं है हमारे पास, इसलिए उसका आंसर हम नेति नेति मतलब नहीं है, यहां नहीं है, वहां नहीं है, हम इस रूप में देते हैं। गैर व्यक्तित्व है, इसका इंग्लिश मतलब होता है इम्पर्सनल, यानी कि इसका कोई पर्सनैलिटी नहीं होगा। जैसे हम और आप कैसे हैं, हमारा एक व्यक्तित्व है, हम पर्सनल हैं। जो आपका ब्रह्म है वो इम्पर्सनल है, गैर व्यक्तित्व है। इसी प्रकार ब्रह्म जड़ तत्व नहीं, वो आत्म तत्व है, चेतन तत्व है, इसलिए वो निराकार भी है, आपको दिखाई नहीं देगा, कोई इसका निश्चित आकार नहीं होगा। तो इस प्रकार से आप ब्रह्म विचार को पीएससी के अनुरूप लिख सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा फ्रेम, फ्रेमिंग है यहाँ पर। जब भी ब्रह्म विचार पूछे तो पहले आप इस स्टेटमेंट यूज करेंगे आप, और फिर वहां पर इन विचारों को लिखेंगे। आ, दर्शन शास्त्र में एक आपको सलाह देता हूं कि यहां पर कभी भी आप निष्कर्ष ना लिखें। जी, निष्कर्ष नहीं, क्योंकि ये आपका ओपिनियन नहीं है। आप दर्शन में किसी दार्शनिक के अनुसार, किसी फिलोसोफर के अकॉर्डिंग लिखते हैं, इसलिए यहां पर कंक्लूजन नहीं होता, कंक्लूड नहीं करना होता। जो पूछा जा रहा है उस रेफरेंस में आप चीजों को समझा दीजिए, ठीक है। हाँ, अगर आप चाहते हैं निष्कर्ष देना तो कुछ पॉइंट्स बता रहे हैं तो आप लिखिए, पर मेरी तरफ सलाह रहेगा कि निष्कर्ष कभी नहीं डालिएगा। खासतौर पे जो इंडियन फिलोसफी के जो चैप्टर्स हैं, निष्कर्ष नहीं होंगे इसमें। तो आप इंट्रोड्यूस करिए, समझाइए, विशेषताओं पे आइए, बस खत्म कर दीजिए। अतएव इसलिए ऐसा करके लिख सकते हो, पर वो कंक्लूजन नहीं होगा, आप चीजों को बस बता बस रहे हैं, ठीक है। अब अगले वीडियो में हम इसी शंकराचार्य के मोक्ष की अवधारणा को देखेंगे जो पीएससी ने पूछा है और फिर पूछने की संभावना है। Thank you.